वेलकम बैक यूर अरिस्टोक्राइट्स और आज मैं बात करेंगे अगले हफते की थोड़ी बहुत का न्यूस के बार में मतलब पिछले हफते की करेंगे और एक न्यूस है टियोटा और किया से रिलेटेड जो कि आपको शायद काफी बसंद आएगी और हाँ उसे बहले सब् बादार होगे 2,202,000 कराते हैं तो आज की जो हमारे पहली लिउस है कि M.G. ने अपनी ग्लॉस्टर का एक निया ब्लाक स्टॉम एडिशन को अन्मिल कर दिया मतलब लांच कर दिया जिसमें आपको एक दम ब्लाक थी मिलती है सामने आपको नए ग्रिल मिलती है साधी में इसे थोड़ी red ambient lighting मिलती है और इसका starting price है 40.8 lakh रूपी एक रूम इंडिया का जो की चलो सही है पर मुझे पसद नहीं यह गाड़ी बिल्कुल भी पैसे M.G. Gloucester की थोड़ी अलगसी looks है और यह थोड़ी जचनीरी sporty looks उस गाड़ी पर इस पर थोड़ी ऐसे elegant looks पसंद आती ह है मुझे तो इसलिए ठीक है लेनियों की लेलना फिर जो आज की अगली न्यूस है कि Ashton Martin ने अपनी DB12 को अन्मिल कर दिया है जो की DB11 का successor है इसमें आपको प्लाटफॉर्म है जो इसका ऐसे wheelbase वग रहा है DB11 वाला मिलता है लेकिन आपको नए upgrades मिलते है जैसे आपको सामने नए lights मिलती है जो कि पहले से बड़ी है जिसमें आपको LED matrix function मिलता है साधी में आपको नए grill मिलती है जिसमें आपको जो shave है वो Ashton Martin वाली मिलती है लेकिन जो grill की overall size है काफी बड़ा है पहले से ताकि जो गाड़ी की अंदर airflow है काफी increase हो side में गाड़ी में आपको exactly same looks मिलती है DB11 वाली बस आपको नए lights मिलते है और जो इसके side के air vents है air scoops है उसमें आपको difference मिलते है और पीछे एकदम same looks है पर जो real upgrade है इस गाड़ी के अंदर है जिसमें आपको एकदम नए interior मिलता है काफी कुछ Bentley Continental GT जैसा जिसमें आपको एकदम निया steering मिलता है से touch control वाला काफी cool है साथी में आपको instrument cluster मिलता है निया जिसमें आपको पूरी screen है वगरा है मिलती है center console में आपको नए screen मिलती है काफी बढ़ी वाली साथी मापको ऐसे बहुत ही ऐसे बढ़िया बढ़िया high quality वाले buttons मिलते है जो की थोड़ी बहुत Bentley वाली feel दे रहे है और इस गाड़ी में प पर क्या करें emission norm से compile करने के लिए ब्रांच को करना पड़ता है और बागे इसका इंडिया में लाँच हो गया 4.8 क्रोड रुपीज एक्शनों मीडिया के प्राइज में आप थोड़ो बहुत options वगरा लोगे तो इसका प्राइज ऑन लोड अराउं 6 क्रोड का बढ़ने वाल प्राइज लगवा सकते हैं और बढ़िया फिर वही वाली फी ले सकते हैं इसलिए ब्राइज ने क्या कर रहा है कि अपसे जो भी महिंद्रा थार 4.2 डिस्पैश होगी उसमें साइड में 8WD या रेरी विल ट्राइब का बैज आने वाला है राकि जो थार 4.2 ओनर्स है जो क कि इससे जो 4x4 उनर्स है उन्हें थोड़ी अराहत मिलेगी क्योंकि उनकी गाड़ी भाई कोई डिफ्रेंशेटिंग करी नी पारी थी अपने आपको और सेकंड चीज यह पर यह जो बैज है सानी से कोई भी भी हटा सकता है और 4x4 का बैज लगा सकता है वैसा नहीं है कि य 38,000 बुकिंग्ग्स है, XUV 7W के लिए, 29,000 बुकिंग्स है, XUV 3W और XUV 4W के लिए, 58,000 बूकिंग्स है, महिंदरा थार के लिए और स्कॉर्ब्यों क के लिए भी अरौण का पी ज़ाद है, 67,000 है तो इसलिए बनाट को काफी दिक्कत हो रही है, इन सारी काऱ् को बनाने में और dispatch करने के लिए तो इसलिए बिनाट अपनी production capacity को 39,000 से grease करके 49,000 पर लाने वाला है अगले 6 महिने के अंदर अंदर आकि जो 12 साल का waiting period आ रहा है वो थोड़ा कम हो जाए at least एक साल पर आ जाए और यह जो अगर आप देखे booking numbers इसमें काफे सारे fake भी होते है क्योंकि काफे सारे लोग बस गाड़ी को book करा लेते है और बात में जब उनके delivery आती है तो उसे लेते नहीं है क्योंकि जो booking amount है वो fully refundable होता है तो इसलिए कोई tension नी होती उन्हें और बाकी हाँ मैंने बता नहीं आपको update दिया या फिर नहीं पर मैंने अपनी Scorpion की booking cancel करा दिया है जो मैंने Z8 manual deep forest वाली ली थी वो करा दिया है क्योंकि मुझे कोई ऐसे उसमें uniqueness लगी नहीं और बोर होग कर दिया है जो कि इस ब्रांड की नई ब्रांड आइडेंटिटी को करेगा जो कि बेसिकली बस जेहला लिखा हुए नॉर्मल से फॉंड में और जो आ रहे है थोड़ा कटा हुआ है और extremely simple logo है और जो ब्रांड की CEO हो यह कह रहे है यह जो जैगवर ब्रांड है उसे वही लेक अब यह जो ब्रांड की इस चालिंग है उससे काफी असानी होगी कस्टमर को अपनी ऐसे गाड़ी सिलट करने में और ब्रांड को प्रमोशन वगर अगर अगरे में पर जो आज की फरारी की CEO ने कह दिया है कि वह बिल्कुल इंट्रस्टीड नी है ऐसे ऑटॉनमास और फु बड़िया बनानी है जिसमें बड़िया टेक्नॉलजी हो बड़िया परफॉर्मेंस हो ताकि जो कस्टमर है उन्हें अच्छा फीलो उन्हें चला के और यह मेरे खाल से काफी एक सही अप्रोच है कि आने में मुझे क्या लगता है कि जो एंजिन वाले काड़ी है ऐसे स्पो सोट होने बड़िया और स सिर्फ प्रक्राइब विक्षनें वाली है आने वाले टाइम में ऐसा बिलकुल नहीं होने बाला और फिर जो आज की अच्छी यूजज है कि जो Kia और तरह च तेयोटा है उनके पीच में ऐसे जो high cross वगर है और जो high rider है उसके लिए काफी बढ़िया demand आ रही है तो इसलिए brand बढ़िया enjoy कर रहा है और जो Kia की lineup है काफी पुरानी हो गई है जो उनकी cell toss है अल्मुस्ट चार साल पांच साल पुरानी हो गई है कोई भी फेसले प्टाया नहीं है तो इसलिए अब ये brand थोड़ा पुराना हो गया अब ये brand नहीं cars को launch करेगा ताकि थोड़ा lead में दुबारा आए और फिर जो आज की अगली news है कि टाइड मोटर्स ने अपनी altros की 13 नए altros ले सकते है जोगी काफी बड़ी है काफी affordable है और बाकी जैसे icng वगर भी लांच कर दी है brand ने इसलिए अगर आपको इसमें ऐसे sunroof चाहिए साधी में cng चाहिए वो भी आप ले सकते है और बड़ी आप कॉम्बो बना सकते है और फिर जो आज की last news है कि महेंद्रा की जो स्पॉर्ट करा गया जिसमें confirm होता है कि इस गाड़ी में आपको sunroof मिलने वाली है as camera to normal थार जिसमें आपको sunroof अगरा कुछ नहीं मिलती और एक जो इस गाड़ी में और चेंज होने वाला है कि जो normal 3-door थार है उसमें आपको soft top roof का format मिलता है मतलब आपको detachable roof मिलती है roof एक और जो छो इसके बॉड्य सिंगल यूश अने वाली है अब 2 साल के लिए इस ब्रांड के बास कोई गाड़ी नहीं है जो कि यह brand launch करने वाला है क्योंकि जो already इस brand के पास सारी cards है उनमें भर-भर के waiting period आ रहा है और यह brand बना नहीं पारा तो फायता नहीं है ऐसे एक और काड़ी को launch करके उस पे भी दो साल की waiting period रखने का जबकि इस brand के पास production का बासटी है ही नहीं जोगले सा लाउंच ओने वाल ये फायर टोर थार देखते कैसे होती है और यही था आज की वीडियो में अगर आपको पसंद आए तो like, share, subscribe कर देना